नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है OPPO A33 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में Notification ringtone या Notification Sound को कैसे चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो Notification Sound चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आपको क्या करना है, इसे स्क्रॉल डाउन करना है, सॉरी स्क्रॉल अप करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट साउंड नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है और अलाउ कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारे रिंगटोन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपको शॉर्ट साउंड चाहिए तो आप इनमें से सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो आपको पसंद आ रहा है वो आप लगा लीजिएगा। ये सारी आपके फ़ोन की तरफ से दिए गए होते हैं आपको। और अगर आपने कोई साउंड अलग से डाउनलोड कर रखा है Notification Sound तो आप इस पर क्लिक करेंगे और अलाउ कर देंगे तो यहाँ पे आपके सारे सेटिंग साउंड आ जाएंगे जो भी आपने डाउनलोडेड कर रखे हैं अपने मोबाइल में। तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद बैक कर देंगे और यहाँ पे आप वाइब्रेशन भी ऑन कर देंगे। इससे क्या होगा कि अगर आपका जो साउंड है अगर आपको सुनाई नहीं देगा तो यहाँ पे आपको वाइब्रेशन से पता चल जाएगा और यहाँ पे इसका मीडिया आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस टाइप से आप साउंड की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।